आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ Download Now Hello, Welcome to doubtnet इस प्रस में बोल रहा है कि मादिमिक अस्थर पे जो भाषा का सिक्षण होता है उसका उदेश सिक्या होता है ठीक है, तो मादिमिक अस्थर का मतलब क्या हुआ कि कक्षा 6 और 7 तक के सिक्षा को क्या बोलता है, उच्छे प्रांत की सिक्षा कहा जाता है और प्राथमिक अस्थर के बच्चों को भासा के भासा के ब्याकरण का ग्यान होना चाहिए ठीक है मादमी कस्तर का मतलब हो गया कि कच्छा 6 कच्छा 8 तक ठीक है यह हो गया मादमी कस्तर अब हमने बताना है कि भासा सिक्षण के उद्देश से क्या क्या है सबसे पहले उद्देश में पहला उद्देश से यह होता है पहला उदेशा होता है कि छात्रों को हिंदी की पाठ तुस्ता के माध्यम से मानो उपियोगी ग्यान कराना ग्यान दराना ठीक है? पहला उदेशा हो गया दुसरे उदेशा की बात करते हैं तो छात्रों को सब्दों के सुध्य ब्याकरण और उचारन सुध्य वर्दनी के बारे में असपस्ट ग्यान होना ठीक है? इसका मजलब के दूसरा क्या हो गया? कि व्याकरन और सुध्य वर्तनी का ग्यान ठीक है उसी तरह से होता है कि छात्रों को सुंदर लेखन का ग्यान होना चाहिए ठीक है उसके बास होता है कि छात्रों को उचित ध्वानी प्रवा और धैरे के साथ कौसल का विखास करना होता है अब हम लोग विकल्ब देखते हैं, विकल्ब में चात्रों को दूरूत गती से, दूरूत गती मतलब तेस गती से स्वाश्वर अपने से और मौन पढ़न करने का प्रेड़ना देना ये तो सही है, ये होगा, ठीक है, अपने अभिने समात के योगर्था को उत्पन करना, ठीक जैसे कि छात्रों से दुसरों के दुबारे मौके की अलिखी रुप से अभिवियक्त विचार के जानड़े की रुची का भीकास करना, छात्रों में भासा और उसके सहित्ते के पर्थी आधर और भाव का निर्माण करना ये सब कुछ होता है इसका उदेश। लेकिन विकल्प को देखते हैं तो इसमें होगा खुबरोग सभी, थेंक्यू